माननिय उप्राश्ट पती जी, माननिय प्रधान मंती जी, राज्य सभा में सदन के नेता, संसदी कारे मंती जी, प्रतिपश के नेता, लोक्सभा में सबसे बड़े दल के नेता, सभी माननिय मंत्री गण, सभी माननिय संसद सदश गण आज संसद्भावन के इस एतियासिक कक्ष में जो हमारी देश की आजादी का शाक्षी रहा जो सविधान निर्मान का शाक्षी रहा जिसमें अनेक परिवर्तन एतियासिक दिन्ने हुए इसी केंद्री कक्ष में मान्य राष्ट पती जी का उद्भोधन में हमें मिला विश्च के कई राष्ट अद्धिक्षों ने यहां सम्मोधन करते हुए हमारे लोकतंत के प्रतियास्तावेक की और आज इस केंद्रिय कक्ष से हम सब लोग नए संसद्भोन की और प्रवेश्च कर रहे हैं यह नया संसद्भोन हम सब के लिए नई आकानशाओं नई अपिक्षाओं और नई उम्मीद नई उमंग के साथ होगा मेरी ऐसी आशा है आज इस सबसर पर उन सब संत्ता सिनानियों को भी नमन करता हूँ जिनोंने हमारे भईश्च के लिए हमारे कल के लिए अपना वर्तमान बलिदान कर दिया मैं आज उन महानेताओं को भी नमन करता हूँ जिनोंने इस केंद्रिक कक्ष में दुनिया का सबसे बड़ा सविधान निर्माण में अपना अमुली योगदान दिया जिनोंने देश में आर्थिक सामाजिक परिवर्तन लाने में अपना दायत निभाया आज हम उन सभी माननी सुदश्यों को भी इस्प्रण कर रहे हैं याद कर रहे हैं जो हमारे बीच में ने रहे लेकिन जिनोंने अपने सविधानिक दायतों का निर्भन करते वे देश की प्रगति में योगदान दिया मैं आज संसद के उन सभी मानिने सांसदों का भी हारदिक अभिनन्दन करता हूं जिनके लंबे संसदिये अन्भो का लाब आज हमें मिल रहा है ये संसद भौन अनेक एतियासी घटनाओं निन्यों और परिवर्तन कारी कानूनों के निर्मान का साक्षी रहा है हमारी संसद कई घटनाओं का मंच रहे है जिन्होंने 75 वर्षों में इस देश को एक ऐसा सरूप दिया है जो दुनिया में एक नई तागत और सामर्त रखता है हमारी संसद देश की करोड़ो जनता की अभिवक्ति भावनाओं का माद्यम रही है जहां हमें लोगतांतिक संसकती के अनुरूप चर्चा और समवात से अनेक चुनोतियों का समाधान निकाला है और कई शेश्टम परतिमान इस्तापित की हैं इन 75 वर्ष की संसदिय लोगतंत की गोरोशाली यात्रा में हमने देश में कई करांतिकारी बदलाव भी किये आज जनता नए भारत के लिए आकांशी है आज लोगों को हमसे अपेक्षा हैं बढ़ी हैं आकाशा हैं बढ़ी हैं उम्मीद बढ़ी हैं ऐसे में हमारी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है कि हम अपने सवेधानिक दायतों का शुद अंतरकर्ण से निर्वन करें और उनकी अपेक्षाओं आकांशाओं और उम्मीदों को पूरा करें और आकांशी भारत के सपनों को साकार करें मानेवर हम सबका सुभाग्य है कि हम ऐसे कालखंट के जनप्रतिती हैं जिस समय भारत हर शित में तेजी से आगे बढ़ रहा है हमारी लोगतांतिक संस्क्रती और हमारा सेष्ट नेतत के कारण हम पूरे विश्च को एक परिवार के रूप में लेकर वेश्चिक चुनोतियों को समधान के लिए भारत एक सार्थक भूमी का निभा रहा है आज हम नए भौन में प्रवेश कर रहे हैं नए भौन में प्रवेश करते समय विक्षित भारत बनाने की हमारी प्रतिवत्ता को हम दूराने का आउसर भी है हमारा संकल्प है कि हम इसी संसिदिय लोकतंद से साहमुईक चर्चा समवाद सहमती आसमती और कठिन परिश्चम से सारे देश की जनभागिदारी के साथ इन आकानशाओं को पूरा करेंगे विश्च के सबसे बड़े संसिदिय लोकतंद होने के नाते हमारी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है इसलिए आउस्चक है कि हमारी संसद हर एक मुद्दे पर चर्चा करें सार तक सकारात्मक दिशा दें कानून बनाते समय सार गर्मित चर्चा हो सकारात्मक के साथ चर्चा हो ताकि हम देश को और अधिक समर्थ बना सकें और इसमें हमारी संसरत की उलेक निये भूमी का होनी चाहिए आजादी के समरत काल में हम 2047-2047 तक विक्सित भारत के निर्मान के लक्ष को लेकर चल रहे हैं विक्सित भारत बनाने का ये लक्ष हमारी संसरत के माध्यम से साकार होगा हम ऐसे संकल्व की प्रतिवत्ता के साथ नए भौन में प्रवेश करेंगे जहां हमारी भागीदारे भी होगी जनता की अपिक्षाएं भी पूरी होगी और नए आकानशी भारत और 2047 में विक्सित भारत के सपने को भी पूरा प्रकाएंगे आज गनेश चतुति के शुब दिन ऐसे शुब दिन पर अच्छी परंप्राएं अच्छी परपाटियां अच्छी प्रताएं अच्छे अनभव हम साथ लेकर जाएं और नए संसत भौन में उनको इस्तापित करें ताकि विश्च के लिए भारत का लोगतंत मार्दक्षर बन सके नया भौन हमारे देश की आकानशी जनता के लिए परिणाम दायक हो परिवर्तन कारी हो ताकि हमारे स्विधान निर्माताओं ने समानता न्याय और बंदुता का जो संदेश दिया है उसे हम पूरा कर सके हम अपनी संसत को देश की जनता की सिवा में सच्चे भाव से समर्पित करें इसी अप्रिक्षा के साथ मैं पुने इस भवन को उन सब लोगों को जिनका इस लोगतंत को इस्तापित करने में लोगतंत की मर्यादा प्रतिष्टा बढ़ाने में योगदान रहा उन सब को भी नमन करता हूँ धन्यवाद